जिसका नाम हे धी वन एंड उनली आईवन जो की एक सची घटना पर आधारित है। तो मूवी शुरू होती है 1973 से जहां हम गोरिला आईवन को देखती हैं। वो हमें अपनी स्टोरी सुनाता है कि कैसे वो और उसके कुछ दोस्त इस बिग टॉप मॉल में लोगों का मनोरंजन करते हैं। उनका रिंग मास्टर एक मैक नाम का आदमी है जो इन सभी जानवरों को बहुत प्यार करता है। आईवन की दोस्तों में से कुछ बहुत खास है जैसे कि हेंवरी टा एक बीसपॉल खेलने वाले मुर्गी, फ्रांकी एक सी, मुफी एक फायर ट्रेक चलाने वाला राबिट, स्नीकल्स जो की मेक की पेट डोगी है। और स्टेला एक एलिफेंट जो आईवन की सबसे पुरानी दोस्त है। इनके अलावा एक स्ट्रीट डोग बॉग भी है जो काफी सालों से छोपकर रोज रात उसके पिंजरे में सोने आता है और आईवन को अपना बेस्ट फ्रेंड मानता है। मैक का एक वर्कर है रोजर, उसकी बेटी जूलिया रोज अपने पिता के साथ मॉल में आती है और अपना सारा वक्त आईवन के साथ पिताती है। एक दिन मैक की बातों से आईवन को पता चलता है कि उनके शो से इतना पैसा नहीं आ रहा जिससे मैक ये मोल चला सके। रात को वो स्टेला को कहता है कि जल्द ही वे कुछ ऐसा करेगा जिससे शो का महत्व बढ़ जाएगा और स्टेला भी उसका साथ देने को तयार हो जाती है। अगले दिन आईवन बहुत सोर लगाता है लेकिन देखता है कि अभी भी शो में बहुत कम लोग हैं। अगले ही दिन जूलिया फिर से वहां आती है और उसे आईवन की ड्रॉइंग दिखाती है। वो अपने पिता को भी यह दिखाती है और बताती है कि आईवन ने एक बीटल बनाया है। आईवन ये देखकर हैरान होता है कि जूलिया उसकी ड्रॉइंग को समझ सकती है। काम कम होने की वज़े से धीरे धीरे बाकी दुकानदार वो मॉल छोड़कर जाने लगते हैं और मैक परिशान हो जाता है। जिसे सुनकर वह बहुत एकसाइट होता है। स्नीकल्स को लेकर मेक कहीं जाता है। अगले सिन में बॉब को दिखाते ही चनहा स्नीकल्स उसे बताती है कि आज का शोग कैंसल हो चुका है क्योंकि एक नया आइनिमल उनके बीच आने वाला है। लेकिन बॉब को इसे सिक्रेट रखने को कहती है ताकि बाकी आनिमल्स को परिशानी ना हो। लेकिन बाहर निकलते ही बॉब सब को बता देता है और उन्हें लगता है कि शायद शोग का रेपूटेशन करने की कारण मैक किसी को रिप्लेस करने वाला है। आगे पता चलता है कि वो नया हैनिमल एक बेबी एलिफंट है जिसे मैक टेलर के साथ रखता है। मैक उसका नाम रूबी बताता है और उसे यकीन है कि वो इस शोग में नई जान डाल देगी। आइवन रूबी से इरिटेट होने लगता है क्योंकि वह बहुत सवाल पोचती है। अगले दिन शो में मैक आइवन के पफॉर्मस को बीच में ही काटकर रूबी को इंट्रोड्यूस करता है और ये देखकर आइवन को बहुत दुख होता है। स्टेला और रूबी की चोड़ी से जल्दी शो एक पार फिर से चल परता है और मैक रूबी का फोटो भी पोस्टर पर लगा देता है। आइवन और बॉब भी देखकर जलनी लगते हैं। एक दिन जूलिया देखती है कि स्टेला के पैर में कुछ प्रॉब्लम है। मैक उसे चेक करता है और उसे दवाई देने को बोलता है। रात को रूबी की जित करने पर स्टेला उसे अपने स्टोरी सुनाती है कि कैसे जब वो एक छोटी बची थी तो एक पड़े कड़ी में फंस गई थी और वहाँ एक लड़की ने आकर उसकी मदद की थी। वो बताती है कि कैसे यहां से बाहर की दुनिया में सब आजाद रहते हैं और वहाँ पेर पौधे पहार और जढ़ने हैं। आइवन भी यह सुन रहा था और वो भी ऐसी लाइफ के बारे में सोचने लगता है। अगले दिन स्टेला शोपर नहीं जा पाती और माक रूबी क अकेले ही बाहर भेजने को कहता है। रूबी डर जाती है और यह देखतर आइवन को उस पर तरस आता है। वो उसका confidence बढ़ाने के लिए उसकी तारीब करता है और रूबी बाहर जाकर एक बहतरीन शो करती है। रात को रूबी के request करने पर आइवन उसे अपनी story सुनाता है वह बहुत छोड़ा था जब मैक और हेलन ने उसे adopt किया था। उसने उनके साथ बहुत अच्छा वक्त पिताया और वो उसे बच्चे की तरह रखते थे। लेकिन धीरे धीरे वह बढ़ा होता गया और उसकी वजह से उनका काफी नुकसान होने लगा। मैक को उससे कोई problem न करती है। वो कहती है कि रूबी अभी बहुत छोटी है और वो नहीं चाहती कि वो अपने पूरी लाइफ इस तिंजरे में बिता दे। वो आइवन से उसे यहां से भगाने को बोलती है ताकि वो एक free life ची सकी। आइवन उसे promise करता है लेकिन देखता है कि Stella मर चुकी है। मै लेकिन वो किसी की नहीं सुनता। यह देखतर आइवन को बहुत गुस्सा आता है और वो रूबी को वहां से निकालने की ठान लेता है। वो बॉब को बताता है कि हाइवे के उस पार जंगल है जहां वो freely रह सकते हैं। वो कुछ drawing बनाता है जिसमें एक चाबी भी है। उस सब जगह advertise करता है कि आइवन पेंटिंग बनाने लगा है और यह सुनकर उसके शो में लोगों की भीड लग जाती है। शो में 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 के बहुत कहने पर भी आइवन कुछ throwing नहीं करता और वहां से चला जाता है। उसके मन में तो बस टेला की किये वादे को पूरा करने की च बेचता है। वो उसे अपने पीछे लगाकर आइवन के पिंजरे तक ले आता है और गार्ड देखता है कि आइवन सु रहा है। वो लोग खोल कर अंदर आता है और तभी आइवन उसके पीछे आ खड़ा होता है। उसे देखकर गार्ड बेहोश हो जाता है और आइवन गा तत आते हैं जो लोग है वो आईवन को उसकी ताकत की याद दिलाता है और वो एक ही पंच में वो गेट तोर डालता है वो सब लोग हाईवे की ओर बढ़ते हैं और उधर गार्ड मैग को फोन पर सारी बात बताता है हाईवे क्रॉस करते वक्त मुफी का ट्रेक फंस जाता है और आईवन उसे गारी से बाल-बाल बचा लेता है यहां एक गारी वाला आदमी उन सब जानवरों को जंगल में जाती हुए दीख लेता है जंगल में आकर वो सब बहुत खुश होते हैं और मस्ती करने लगते हैं लेकिन उनकी यह खुशी ज्यादा देर तक नहीं रहती क् कि एक छोटा सा पाक था जो चारों तरफ से शहर से खिरा हुआ है तभी उन्हें ढूनता हुआ मैक वहां आ जाता है और आईवन को समझता है कि इस तरह से वो रूबी और बाकी जैनवरों को खत्रे में डाल रहा है आईवन उसकी बात समझ जाता है और वो सब लोग वापस मॉल में आ जाते हैं मैक कार्ट को निकाल देता है और रोजर से कहता है कि इस बात को सीक्रेट रखना होगा नहीं तो लोग उनका ये शो हमेशा के लिए बंद करा देंगे आईवन रूबी से माफी मांगता है क्योंकि वो अपना वादा पूरा नहीं कर पाया रूबी उसस असली जंगल के बारे में पोचती हैं और तब आईवन उसे अपने बच्पन के बारे में बताता है जब इंसानों ने उसे पकड़ा था उससे पहले वो अपनी फैमिली के साथ खुशी-खुशी जंगल में रहता था और उसे टीचर से पेंटिंग बनाना बहुत पसंद था उसके पिता उसे एक बहादूर गोरिल्ला बनाना चाहते थी लेकिन वो उनकी बातों पर बिल्कुल ध्यान नहीं देता था उसका सारा टाइम या तो ड्रॉइंग करने में जाता था या फिर अपने बहन टाग के साथ खेलने में एक दिन जंगल में कुछ हंटर आए और उस पारे इंसान बुरे नहीं होते क्योंकि बच्पन में स्टेला को भी एक लड़की नहीं बचाया था और जूलिया भी उनका बहुत ध्यान रखती हैं अगले दिन जूलिया आइवन को कुछ कलर्स देती है और उसे अपने बनाई ड्रॉइंग दिखाती हैं वो कहती है कि उस पर फिर शो शुरू करता है जहां एक रिपोर्टर उसे जानवरों के भागने के बारे में पोचती है वो कहता है कि यहाँ सब ठीक है और उसे अपने शो की रिकॉर्डिंग करने के लिए इंबाइट करता है जूलिया अपने पिता की जगह लाइटिंग में हेल्प करती है एक एक करके सभी जानवर अपनी परफॉर्मेंस देते हैं और एंड में आईवन की बारी आती है। जैसे ही परदा हटता है, वहाँ रिपोर्टर और सभी लोग हैरान रह जाते हैं। मैक भी मुढ़कर देखता है कि आईवन ने एक जंगल की पेंटिंग बनाई है। दोस्तों आगे पढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दिल से गुजारिश है कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज अपने निस मूवी एक्स्टेनर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको ऐसे अमेजिंग वीडियोस मिलती रहे। जूलिया समझ जाती है और अपने पिता को बताती है कि आईवन यहां से निकल कर जंगल में जाना चाहता है। लेकिन हौर हे जूलिया से कहता है कि वो इसने उसकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। जूलिया उस रिपोर्टर से मदद मांगती है और देखते ही देखते ही खबर हर जगह फैल जाती है। लोग मॉल के आगे प्रोटेस्ट करते हैं कि जानवरों को आजात किया जाए और आईवन भी समझ जाता है कि उसका प्लान काम्याब रहा है। मांग भी फाइनिली किब अप कर देता है और आईवन उसे अपना एक टॉय गिफ्ट में देता है। आगने मांग भी उससे मिलने आता है और आईवन को अपनी और उसकी एक तस्वीर दिखाता है। आईवन भी उसे अलविदा कहेकर अपनी नई लाइफ की ओर आगे बढ़ जाता है। आगे वो एक कमरे में उठता है और चारो तरफ दीवारे देखकर अग्रेसिव हो जाता है। अभी एक डॉक्टर आकर उसे बताती है कि वह यंधा नहीं बलकी कहीं और रहने वाला है। वो एक शटर उठाती है और आईवन देखता है कि एक हरा भरा जंगल उसके सामने है। पता चलता है कि ये एक एटलांटा जू हैं जहाँ जानवरों को उनकी नैचरल जगे रखने का पूरा इंतजाम है। आईवन वहाँ अपने ही जैसे और भी कई कोरिलास को देखता है और भाग के एक पेर पर चड़ जाता है। वहाँ दूर उसे कुछ हाथियों का जुन दिखाई देता है और वो देखता है कि रूबी भी वहाँ अपने साथियों के साथ खेल रही है। आखिर उसने स्टेला को दिया अपना वादा पूरा कर लिया और अब वो रूबी का भी ध्यान रख सकता है। तो दोस्तों ये मूवी असल में आईवन नाम के रियल कुरिला पर बेस्ट है जिसे पेंटिंग करने का बहुत शौक था। उसने भी अपनी लाइफ के कई साल ऐसे ही बन पिंजरों में गुजारे लेकिन आखिर में वे अपनी सही जगह पहुच गया। इसी के साथ में ये मूवी खत्म होती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।